दर्म पूशा पाट के सभी दर्शकों को जैस्री कृष्णा आईये जानते हैं दुर्गा तापना के सुब मुर्थ घट स्तापना 2022 इसमें सुब मुर्थ कुन सा रहेगा मित्रों दो अपरेल के दिन सनिवार जिसके अनुसार सुब आठ बज कर पांस मिनट से लेकर नो बज के सहंतीस मिनट तक सुब का चोगडिया रहेगा तो कि बहुत ही बढ़िया स्तापना के लिए देगा चोगडिया के अनुसार उसके बाद में आप विर्शब लगन के साल मूर्थ करना है घट स्तापना करनी है तो उसके भी आपको जानगारी होनी चाहिए आपके नाम से यह मूर्थ बनता है या नहीं बनता है चोथा छटवा आटवा बारवा जगन नहीं लेना चाहिए इसके उपरांत मित्रों परतिविदा तीथी ग्यारा बज के 57 मिनट तक ही रहेगी यह भी द्यांद रखिए इसके उपरांत भी कई लोग करना चाहें तो कर सकते हैं इस्तापना परंतु सुब मूर्थ आठ बज के 5 मिनट से 9 बज के 37 मिनट तक का विशेश मूर्थ रहेगा जिसमें आठ पांस से आठ चतिस तक विरस्पती की होरा भी रहेग जो की बहुती उप्यूकत हैं गट स्थापना के लिए उसके प्रांत नवरात्री की रूपरे का इस्प्रकार है की 2 अपरेल को सनिवार के दिन प्रतिपता माता सेल पुत्री की पूजा होगी इस दिन इन अपरेल रईवार दितिया दिति माता ब्रंब चाने की पूजा चतुफर्तिक खुष्मांदा, शेअप्रेल बुधुवार, पंचमी इसकंदमाता, शाथ अप्रेल गुर्वार के दिन, सस्टितिति और कात्याइने माता के भूज़ा होगी, आठ अप्रेल को सुकरवार, सप्तमी कादरात्रे की भूज़ा होगी, 9 अप्रेल सनिवार के दिन अस्टमी महागोरी की उपासना होगी 10 अप्रेल के दिन राम नमी के साथ साथ माता सिद्धी धात्री सिद्धियों को देने वाली मा के पूजा होगी इस प्रकार से माता के नो रुपों का इसी प्रकार से तीती के अनुसार पूजन होगा और रूप रेखा इस प्रकार नो रात्तरी भी रहेगे अशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी आप अपने जनों तक शेर भी कर सकते हैं और विशेस हम को आपके लिए इस प्रकार के वीडियो लाने चाहिए कुनसी बातें आप जानना चाहते हैं वो कमेंट में जरूर बताएं जैस्टरी कृष्णा